कल Khesari lal Yadav के एक फिल्म का ट्रेलर आता है और आज pawan Singh के एक फिल्म का टीजर आता है। अब दोनों में क्या है तो आप लोगों को बता दें कि जितना Khesari lal Yadav के फिल्म के ट्रेलर पर एक दिन में व्यूज मिला, उससे अगर कंपैरिजन किया जाए pawan Singh के फिल्म का टीजर का, तो मात्र चार घंटे में ही Khesari lal Yadav के ट्रेलर को pawan Singh का टीजर पिछा दिया, ऐसा बहुत सारे लोगों का मानना है। तो इसका हकीकत क्या है, इसकी पूरी जानकारी क्या है, आखिर ऐसा क्या हुआ, क्यों हुआ, पूरी जानकारी सबूत के साथ आपका भाई विस्तार रूप से इस वीडियो में आपको बताएगा। आप लोगों से रिक्वेस्ट है वीडियो को अंत तक देख के चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो नमस्कार, मैं आपका दोस्त विशाल, स्वागत है हमारे चैनल Bhojpuriya Jahan में। आज के इस वीडियो में आप लोग को बता दें कि Khesari lal Yadav के एक ट्रेलर से pawan Singh के टीजर का काफी ज्यादा लोग कंपेरिजन भी कर रहे हैं और कह रहे हैं कि देखो पावर यहीं से शुरू होला यहीं पे खत्म, यानी कि pawan Singh के जो दर्शक हैं अपने स्टार का काफी ज्यादा बड़गी कर रहे हैं और Khesari lal Yadav के फैंस को नीचा दिखाने की कोशिश कर रहे हैं। तो मैं कोई भी ऐसा बात नहीं कहूंगा जिससे pawan Singh के फैन या खेसारी फैंसों को बुरा लगे। मैं बस एक बात समझाना चाहता हूं और उम्मीद है कि जो समझदार लोग होंगे इस वीडियो को देखेंगे तो वो मेरी बातों को जरूर समझेंगे। आप लोगों को बता दें कि कल जो खेसारी भैया के फिल्म का ट्रेलर आया था उस फिल्म का नाम था mere naina tere naina और ये वेब म्यूजिक से रिलीज किया गया था। आप लोगों को बता दें यहाँ पर देख सकते हैं कि एक दिनों में दो लाख सात हजार इस फिल्म को व्यू मिला है और बत्तीस हजार इस फिल्म को लाइक मिला है। अब आते हैं पवन भैया के फिल्म के टीजर के ऊपर। तो आज देखिए पवन भैया के फिल्म का टीजर रिलीज हुआ है Har Har Gange, जिस फिल्म को अगर देखा जाए तो ग्यारह घंटे में चार लाख सतहत्तर हजार व्यू मिला है और सत्तर हजार लाइक्स मिला है और फिल्म का टीजर सिनेमा आर्ट्स कंपनी से रिलीज हुआ है। अब यहाँ पर आप लोगों को समझाते हैं मेन बात की जो लोग ये बात कर रहे हैं कि देखो Khesari lal Yadav को pawan Singh ने तो पिछाड़ दिया, ऐसे कर दिया वैसे कर दिया, उन लोगों के लिए मैं बता दूं कि खेसारी भैया का जो फिल्म का ट्रेलर रिलीज हुआ था वो तो ना भोजपुरी फिल्म थी और ना ही वो हिंदी फिल्म है, वो एक अवधी फिल्म है और अवधी फिल्म के दर्शक बहुत ही कम है, जिसके वजह से उस फिल्म के ट्रेलर पे काफी ज्यादा कम व्यूज आए हैं क्योंकि वो एक अलग भाषा के ही ट्रेलर है। आप लोगों को बता दें कि Khesari lal Yadav एक अलग और डिफरेंट करने की कोशिश किए हैं mere naina tere naina में, जो कि सबके बस के बात नहीं है। और अब आप आते हैं pawan Singh के फिल्म Har Har Gange के ऊपर। तो Har Har Gange एक बहुत ही बिग बजट मूवी और पवन भैया का अगर कहा जाए तो उनके जिंदगी का सबसे बेहतर मूवी होने जाने वाला है Har Har Gange, तो बहुत ही उसका लेवल ऊंचा है। अगर बजट का बात किया जाए, अगर Har Har Gange में सौ परसेंट का बजट लगा है तो उसका पांच परसेंट भी अवधी फिल्म mere naina tere naina में नहीं लगा है, तो इससे कंपैरिजन करना बेवकूफी ही होगा। आप लोगों को बता दें कि जिस तरह से इस फिल्म का भाषा है और जिस तरह से इस फिल्म का भाषा, इन दोनों में आसमान जमीन का अंतर है और इसका कंपैरिजन आप लोग मत कीजिए। अवधी फिल्म से कंपैरिजन अवधी के करते तब ये चलता। पैन इंडिया फिल्म से अवधि फिल्म का कंपेरिजन करने वाला कोई मूर्ख ही हो सकता है। और यहाँ पर जो Khesari lal Yadav को नीचा कर रहे हैं वो तो सबसे बड़ा मूर्ख है, क्योंकि Khesari lal Yadav ने कुछ अलग और यूनिक करने की कोशिश किया है, एक भोजपुरी को अलग स्थान देने की कोशिश किया है, तो इनके काबिलियत तारीफ है कि Khesari lal Yadav ऐसे ऐसे फिल्म बना रहे हैं। पवन भैया का भी काबिलियत तारीफ है कि वो एक पैन इंडिया मूवी बना रहे हैं, जैसे कि Khesari lal Yadav ने भी बनाया है संघर्ष टू, और अब पवन भैया का भी रिलीज हुआ है Har Har Gange. यहाँ पर हम दर्शकों को, दोनों लोगों को काफी ज्यादा सपोर्ट करना चाहिए ताकि हमारे दोनों स्टार भोजपुरी को आगे बढ़ाएं और भोजपुरी का कंपैरिजन एक दिन साउथ मूवी से हो, बॉलीवुड मूवी से हो, ना कि अपने ही में भोजपुरी में ही लड़ कट के और एक दूसरे में बटे रहे। ये सबसे बड़ा और सबसे घटिया सोच है। चलिए इसी चीज को समझाने के लिए मैं इस वीडियो को बनाया है। उम्मीद है इस वीडियो को देखने के बाद जितने भी मेरे भाई समझदार भाई लोग होंगे वो समझ गए होंगे, और जो बेवकूफ होंगे वो तो अनाप शनाप कमेंट में लिखेंगे ही। चलिए अगर जानकारी पसंद आया तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़ जाइएगा। मिलते हैं फिर अगले वीडियो में।